हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Angreji Academy में। दोस्तों, आज का जो हमारा सेशन है, इस वीडियो के अंदर आपको हम बताने वाले हैं पुराने समय में जब आरबीएससी के अंदर बुक चलती थी राजस्थान अध्ययन ग्यारहवीं क्लास की, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। निश्चित रूप से इसमें से एक क्वेश्चन आपको ये मिलेगा ही मिलेगा। देखिए, आइए देखते हैं, डिस्कस करते हैं क्वेश्चन वन। ग्रासिया जनजाति का प्रमुख नृत्य कौन सा है? तो ग्रासिया जनजाति का प्रमुख नृत्य वालर नृत्य है। महिला और पुरुष दोनों के द्वारा किया जाने वाला यह है और इसमें वाद्य यंत्र को यूज नहीं किया जाता है, ये भी आप ध्यान में रखना है। ग्रासिया जनजाति के अन्य नृत्य कौन से हैं? लूर है, कुंद है, मांदल है, मोरिया है, ये भी आपको ध्यान रखने हैं। तो ग्रासिया जनजाति का प्रमुख नृत्य वालर, इसमें महिला पुरुष दोनों करते हैं, कोई भी वाद्य यंत्र यूज नहीं किया जाता है। किस क्षेत्र की रम्मतें अधिक प्रसिद्ध हैं? तो यहाँ आपका आंसर आ गया सी, बीकानेर क्षेत्र की रम्मतें अधिक फेमस हैं। अगला क्वेश्चन है, तलवार की धार पर नाचना, कांच के टुकड़ों पर नाचना, जमीन से हिमुआ द्वारा रुमाल उठाना किस नृत्य की विशेषता है? तो इसमें आपका क्या आता है? भवाई नृत्य की विशेषता है। इसका जो कलाकार है आपको ध्यान रखना है, तारा शर्मा, रूप सिंह, ठीक है। इसके अंदर और एक तीसरा और है सांगीलाल, तारा शर्मा, रूप सिंह, सांगीलाल, ये हैं। आपको इसमें थोड़ा सा ट्रिक ध्यान रख लेना, थारा रूप सांगी, यानी कि तारा शर्मा, रूप सिंह, सांगीलाल, ये थोड़ा सा ट्रिक ध्यान में रखें। और ये ध्यान रखना कि तलवार की धार पर नाचना, कांच के टुकड़ों पर नाचना, जमीन के से मुंह द्वारा रुमाल उठाना, ये नृत्य कौन से नृत्य की विशेषता है? भवाई नृत्य की विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानकीलाल भांड किस कला के प्रसिद्ध कलाकार हैं? जानकीलाल भांड यहाँ पे स्वांग किसके हैं? स्वांग। और भीलवाड़ा जो है इसके लिए फेमस है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, भैरूजी के भोपे प्रमुख रूप से किस वाद्य यंत्र को बजाते हैं? तो भैरूजी के भोपे मसक, क्या आया? मसक। Very important question है। भैरूजी के भोपे किस वाद्य यंत्र को बजाते हैं? मसक को बजाते हैं। नेक्स्ट है, फड़ बांसते समय किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो फड़ बांसते समय रावण हत्ता है, उसका प्रयोग किया जाता है। और फड़ किसकी बांची जाती है? पाबू जी की, ये भी ध्यान रखोगे। फड़ किसकी बांची जाती है? पाबू जी की। एक चीज और ध्यान रखना है, देवनारायण जी की जब फड़ बांची जाती है तो उसमें जो जंतर वाद्य यंत्र होता है वो बजाया जाता है और इसमें रावण हत्ता है उसका यूज किया जाता है।
थेवा कला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो थेवा कला है वो प्रतापगढ़ की प्रसिद्ध है। कुछ क्वेश्चन इसके अंदर बिल्कुल सिंपल भी आते हैं। राज्य में रतन उद्योग के लिए प्रसिद्ध केंद्र है, तो रतन उद्योग के लिए जयपुर फेमस है। अगला क्वेश्चन है, रम्मत क्या है? रम्मत क्या है? तो रम्मत एक लोक नाट्य है। रम्मत क्या है कि लोक नाट्य है। ब्लू पोट्री कला कहाँ की प्रसिद्ध है? देखिए ये ब्लू पोट्री है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लू पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? ये जयपुर की प्रसिद्ध है, सबको पता है। मान सिंह, मान सिंह बंगाल से लाए थे, ये भी ध्यान रखना है इसको, ब्लू पोट्री को, ठीक है। और राम सिंह द्वितीय के समय ये फेमस हुई थी। किसके समय हुई थी? राम सिंह द्वितीय के समय ये फेमस आई थी। और कृपाल सिंह शेखावत इसका प्रमुख है, कृपाल सिंह शेखावत ब्लू पोट्री का, ठीक है। ये तीन चीजें इसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में प्राकृतिक संसाधन हैं। तो प्राकृतिक संसाधन प्राकृतिक वनस्पति भी है, जल भी है, मृदा भी है, इसका मतलब उपयुक्त सभी। राजस्थान में वनों के अंतर्गत कितना प्रतिशत क्षेत्र आता है? वनों के अंदर कितना परसेंट है? वो 9.54। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार इसको पूछते हैं कि राजस्थान में वनों के अंतर्गत कितना प्रतिशत क्षेत्र है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, जलोढ़ मृदा किसके द्वारा जमा की जाती है? जलोढ़ मृदा किसके द्वारा? तो यहाँ पे नदियों के द्वारा, ठीक है, नदियों के द्वारा जमा होती है। राजस्थान की वर्ष भर बहने वाली नदी, ये तो सबको आता है, राजस्थान की, जिसको अपन क्या बोलते हैं, बारहमासी, राजस्थान की कामधेनु, समझ गए ना मेरी बात, कौन सी? चंबल नदी, ठीक है डियर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका आता है, बालसमंद झील कहाँ स्थित है? बालसमंद झील कहाँ स्थित है? जोधपुर में है बालसमंद झील। नेक्स्ट है, शुष्क कृषि हेतु उपयुक्त क्षेत्र है। शुष्क कृषि हेतु उपयुक्त क्षेत्र है, तो इसमें क्या आ गया आपका? पश्चिमी राजस्थान। क्या आ गया इसमें? पश्चिमी राजस्थान, यानी कि the answer इसमें आएगा पश्चिमी राजस्थान है, वो शुष्क कृषि हेतु उपयुक्त क्षेत्र है। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका, जल संरक्षण की परंपरागत विधि है। जल संरक्षण की परंपरागत विधि है, तो खड़ीन, टाका, नाड़ी, ठीक है, ये सारे के सारे क्या हैं, जल को संरक्षण करने के काम आती हैं, इसलिए इसका आंसर क्या हो गया, उपयुक्त सभी।
नेक्स्ट है राजस्थान का राज्य पक्षी, सबको आता है। राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? गोडाउन। घना पक्षी विहार भरतपुर। घना पक्षी विहार कहाँ है? भरतपुर में है। ठीक है डियर, इस तरह से ये वाला पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट क्या आता है? जीवाश्म। जीवाश्म उद्यान कहाँ स्थित है? तो जीवाश्म उद्यान जैसलमेर के अंदर है। टंगस्टन, तो टंगस्टन के लिए क्या चीज़ फेमस है? डेगाना है, वो टंगस्टन के लिए फेमस है। डेगाना में टंगस्टन पाया जाता है। नेक्स्ट आपका आता है राजस्थान में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? तो रावत भाटा, ठीक है। और ये कनाडा के सहयोग से चलाया जा रहा है, ये आपको विशेष ध्यान रखना है। परमाणु केंद्र आपको पता चल जाएगा कि रावत भाटा में है, ठीक है, लेकिन आपको किसके सहयोग से, किस देश के सहयोग से ये केंद्र है वो स्थापित किया गया, ठीक है, या फिर चल रहा है, तो आपका आंसर क्या आएगा? कनाडा। ये वाली चीज इसके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे निश्चित रूप से ये वाली चीज पूछेंगे। नेक्स्ट आता है राजस्थान का प्राकृतिक गैस पर आधारित विद्युत गृह कहाँ है? प्राकृतिक गैस पर आधारित विद्युत गृह, तो यहाँ पे अंता, नेचुरल गैस वाला है वो अंता बारह। नेक्स्ट आपका, इनमें से कौन सा तापीय विद्युत केंद्र नहीं है? तापीय विद्युत केंद्र नहीं है, तो देखिए रावत भाटा है वो तापीय विद्युत केंद्र नहीं है, बाकी कोटा, सूरतगढ़, छबड़ा ये है। पवन ऊर्जा के विकास की उपयुक्त दशाएं राजस्थान के किस क्षेत्र में सर्वाधिक हैं? पवन ऊर्जा के विकास की उपयुक्त दशाएं राजस्थान के किस क्षेत्र में सर्वाधिक हैं? तो यहाँ पे पश्चिमी राजस्थान। कौन सा राजस्थान? पश्चिमी राजस्थान। नेक्स्ट आता है बाड़मेर जिले के किस क्षेत्र में कच्चा खनिज तेल निकाला जाता है? बाड़मेर के किस क्षेत्र में कच्चा खनिज तेल निकाला जाता है? क्या आंसर है इसमें आपका? बायतू। कौन सा है? बायतू। नेक्स्ट आता है राज्य में गैर परंपरागत किस ऊर्जा स्रोत के विकास की सर्वाधिक संभावना है? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? सौर ऊर्जा। राज्य में गैर परंपरागत, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना है। यहाँ इसका आंसर क्या बन गया? सौर ऊर्जा। नेक्स्ट है आपका पर्यटन से संबंधित, पर्यटन स्थल जयपुर क्षेत्र में आता है। कौन सा पर्यटन स्थल जयपुर में आता है? तो इसमें ढूंढाड़ क्षेत्र है वो पर्यटन स्थल है, और वो जयपुर जो एरिया है वो पर्यटन स्थल है, और वो किस क्षेत्र में? ढूंढाड़ क्षेत्र में आता है। देखो प्रश्न को पूछने का तरीका है वो ऐसे भी हो सकता है। रणथंभौर नेशनल पार्क किस जिले में है? तो रणथंभौर आपको पता ही है, सवाई माधोपुर में रणथंभौर।
सूर्य नगरी आपको पता है, जोधपुर को बोलते हैं सूर्य नगरी, ठीक है। नेक्स्ट है सूर्य नगरी जोधपुर हो गया। झीलों की नगरी आपको पता है कौन सा? उदयपुर। पर्यटन उद्योग, पर्यटन को उद्योग का दर्जा, इस तरह से है ना पर्यटन उद्योग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा जा चुका है, आपसे भी पूछने की संभावना है। तो इसको 1989, उन्नीस सौ नवासी में, अब एक चीज और ध्यान रखना है इसमें, मोहम्मद यूसुफ समिति की सिफारिश पर इस पर्यटन को उद्योग का दर्जा मिला था। क्वेश्चन क्या पूछेंगे आपसे? आपसे पूछेंगे कि पर्यटन को उद्योग का दर्जा 1989 में मिला, ठीक है, बट किसकी सिफारिश पे मिला? तो मोहम्मद यूसुफ समिति। नेक्स्ट आता है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी? तो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में कब हुई? 28 मई को। कहाँ से हुई? नसीराबाद से। कहाँ से हुई? नसीराबाद। और यहाँ पे विद्रोह करने वाले कौन थे? बख्तावर सिंह। ये भी आपको ध्यान रखना है। नसीराबाद में जो क्रांति की शुरुआत हुई थी राजस्थान में, वो नसीराबाद से हुई थी, 28 मई को हुई थी। और यहाँ पे जो विद्रोह करने वाले वो थे वो कौन थे? बख्तावर सिंह। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई? तो ये देखिए हमने वाला है बता दिया, नसीराबाद। ठाकुर कुशाल सिंह ने कहाँ के क्रांतिकारियों के विद्रोह का नेतृत्व किया था? ठाकुर कुशाल सिंह ने, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ये आपको इसमें कुछ भी पूछ सकते हैं और पूछा जाएगा। अब इसके अंदर मैं आपको दो चार पांच जो इंपॉर्टेंट बातें बताता हूं वो आपको सुनना। देखिए ठाकुर कुशाल सिंह था, ठीक है, आवा का ठाकुर था। अब इसने क्रांतिकारियों के विद्रोह का नेतृत्व किया, कहाँ के? आहवा, ये हो गया। अब इसके अंदर देखिए इन्होंने तीन युद्ध किए थे। पहला क्या हो गया? बिथोड़ा का युद्ध। दूसरा क्या हो गया? चेलावास का युद्ध, जिसको हम काले गोरों का युद्ध भी कहते हैं। और तीसरा युद्ध क्या हो गया? आहुआ, जिसको अपन बोलेंगे, ठीक है। तीन युद्ध इसने किए थे। बिथोड़ा का युद्ध कब हुआ? 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है डियर। बिथोड़ा का युद्ध 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, चेलावास का युद्ध 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन और आहुआ 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को हुआ था। तीनों युद्ध आपको ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट आपका आता है लाला जयदयाल और मेहराब खां ने कहाँ के विद्रोह का नेतृत्व किया था? लाला जयदयाल और मेहराब खां ने कहाँ का नेतृत्व किया था? कोटा का किया था, ठीक है। कोटा में क्रांति कब हुई थी? 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आता है विजय सिंह पथिक ने किस कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया था?
विजय सिंह पथिक ने किस कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया था? आपको सबको आता है, बिजोलिया को, ठीक है। विजय सिंह पथिक कब आए थे उसमें? 1917 में, ठीक है। नेक्स्ट है, समसभा की स्थापना किसने की थी? तो समसभा की स्थापना किसने की थी बताइए? मोतीलाल तेजावत, राव गोपाल सिंह, गोविंद गुरु और कृष्ण सिंह। तो यहाँ पे गोविंद गिरी ने की थी, ठीक है। गोविंद गिरी ने संप सभा की स्थापना कब की थी? अठारह में, ठीक है। यहाँ पे 1903 में प्रथम अधिवेशन, 1913 में द्वितीय अधिवेशन हुआ था जो मानगढ़ की पहाड़ी पर हुआ था, ठीक है। तीन चार चीजें इसके अंदर आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट आता है, मेवाड़ प्रजामंडल से संबंध नेता थे। तो मेवाड़ प्रजामंडल से कौन थे? माणिक्यलाल वर्मा, ठीक है। आंसर क्या आ गया इसका? The Manikyalal Verma. Bhogilal Pandya किस रियासत के प्रजामंडल से संबंध रहे? भोगीलाल पांड्या। तो भोगीलाल पांड्या क्या है? डूंगरपुर से, ठीक है। नेक्स्ट है, शहीद सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से रहा था? तो आपका आंसर क्या आ गया? सागरमल गोपा जो है, शहीद सागरमल गोपा जैसलमेर, ठीक है ना। कौन सी रियासत थी भाई? जैसलमेर रियासत से सागरमल गोपा का। अब इसमें आपको मैं दो तीन बात बताता हूँ, थोड़ा समझना। जैसलमेर रियासत में सागरमल गोपा का संबंध था ही। अब इनको 1941 में जेल हुई, ठीक है ना। जेल कब हुई इनको? 1941 में। इसमें से जो मैं आपको बता रहा हूँ उसमें दो तीन क्वेश्चन पूछने की संभावना है, तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है। 1941 में इनको जेल हुई, 1946 में इनके डेथ हुई। छह साल, ये एक बार ये पूछा हुआ है कि कितने साल जेल में रहे, तो छह साल ये जेल में रहे। अब उसके बाद में जेल में ही गोपा की जो बुक्स हैं, आज़ादी के दीवाने, जैसलमेर में गुंडाराज, रघुनाथ बाबा का मुकदमा, ये तीन इनकी फेमस बुक्स हैं, ये ध्यान रखोगे। पहला आज़ादी के दीवाने, दूसरी जैसलमेर में गुंडाराज, तीसरी रघुनाथ बाबा का मुकदमा। ये तीन बुक्स किसने लिखी? शहीद सागरमल गोपा। संबंध कहाँ से? जैसलमेर से। तो ये दो तीन चीजें इसमें आपको विशेष याद करके रखनी है। अब नेक्स्ट आता है आपकी किलो वाला लेसन, टॉपिक है इसका। किलो का सिरमौर किसे कहा गया है? तो किलो का सिरमौर चित्तौड़गढ़ दुर्ग को कहा गया है, चित्तौड़गढ़ के किले को कहा गया है, ठीक है। नेक्स्ट, अबुल फजल किस दुर्ग तो किस दुर्ग को बख्तरबंद कहा है? अबुल फजल ने किस दुर्ग को बख्तरबंद कहा है? ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ गया? रणथंभौर। रणथंभौर के दुर्ग को अबुल फजल ने बख्तरबंद कहा है। Very important question है।
लोहागढ़ कहाँ स्थित है? लोहागढ़ भरतपुर में, जो अजय दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। ये लोहागढ़ का Very important है। नेक्स्ट आपका करौली का केला देवी का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? तो केला देवी कहाँ होगी? करौली में। नेक्स्ट है, जैन धर्म से संबंधित निम्न में से कौन सा मंदिर है? तो जैन धर्म है, रणकपुर के जैन मंदिर बहुत फेमस है, जो पाली में है। आप जाओगे ना तो जैनियों के द्वारा या फिर जैन वहाँ पे जो है धर्म है उनकी वहाँ पे सभ्यता झलकती है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाले पाली में है जैन धर्म से संबंधित मंदिर। किराड़ू के मंदिर किस जिले में स्थित है? किराड़ू कहाँ है? बाड़मेर। किराड़ू कहाँ है? बाड़मेर में। देखिए ये आ गया सही ऑप्शन। पिछवाई चित्रांकन किस शैली की विशेषता है? तो पिछवाई चित्रांकन देखिए यहाँ आंसर क्या आता है आपका? नाथ द्वारा। कहाँ पे है? नाथ द्वारा। बनी ठनी किस चित्र शैली से संबंधित है? तो बनी ठनी बताइए यहाँ पे आपकी किशनगढ़। ठीक है, बनी ठनी किससे है? किशनगढ़ से है। नेक्स्ट आपकी आती है पटवों की हवेली कहाँ स्थित है? तो पटवों की हवेली जैसलमेर में है। ठीक है, और गुमानचंद इसका निर्माणकर्ता कौन है? गुमानचंद। ये दो चीज ध्यान में रखना है। ओके दोस्तों, इस तरह से ये Very important question है और I hope का आपको समझ आए होंगे। शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। Thanks for watching.